नमस्कार, आप सभी का स्वागत है CG JOBS NEWS पर। दोस्तों, छत्तीसगढ़ में मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी कार्यालय जिला बिलासपुर छत्तीसगढ़ के में विभिन्न सड़सठ पदों पर संविदा भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसकी जानकारी के साथ आज हम आपके साथ हाजिर हैं। यहाँ पर नर्सिंग ऑफिसर एनएचएम के लिए कुल तीन पदों पर भर्तियाँ की जाएंगी। इसके लिए बीएससी नर्सिंग या फिर जीएनएम का कोर्स मांगा गया है और सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये की सैलरी चयनित अभ्यर्थियों को दी जाएगी। नर्सिंग ऑफिसर के कुल 20 पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। चयनित अभ्यर्थियों को सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये की सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। नर्सिंग ऑफिसर डीईआईसी के एक पद पर भर्ती की जाएगी, इसमें भी सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये की सैलरी दी जाएगी और शैक्षणिक योग्यता पूर्व में बताए गए पद के अनुसार यहाँ पर रखी गई है। नर्सिंग ऑफिसर आईसीयू के लिए भी यहाँ पर बारह पदों पर भर्तियाँ की जा रही है, इसमें भी सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये की सैलरी दी जाएगी और शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर पूर्व पद के समान ही रखी गई है। एएनएम के कुल एक पद पर भर्ती की जाएगी, चयनित अभ्यर्थी को बारह हज़ार की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए एएनएम पास होना जरूरी है अभ्यर्थियों को और नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीयन होना जरूरी है। सीनियर नर्सिंग ऑफिसर के भी एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए एमएससी साइकेट्रिक नर्सिंग मांगी गई है और दो वर्ष का एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है, या फिर बीएससी नर्सिंग यहाँ पर या फिर बीएससी नर्सिंग रेगुलर मोड में यहाँ पर होना जरूरी है और आपका पंजीयन जो है होना जरूरी है। इसके साथ यहाँ पर सिक्योरिटी पर्सनल के कुल चार पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को दस हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता केवल दसवीं पास रखा गया है और यह और एक वर्षीय यहाँ पर अनुभव जो है मांगा गया है। हाउस कीपिंग स्टाफ के कुल आठ पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता केवल आठवीं पास रखी गई है और इसमें चयनित अभ्यर्थी को दस हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। वहीं पर क्लीनर सफाई कर्मचारी के कुल एक पद पर भर्ती की जाएगी और वार्ड असिस्टेंट के भी एक पद पर भर्ती की जाएगी। इसमें चयनित अभ्यर्थियों को आठ हज़ार आठ सौ रुपये की सैलरी जो है दोनों पदों के लिए दी जाएंगी। यहाँ पर क्लीनर के लिए आठवीं पास योग्यता शैक्षणिक योग्यता रखी गई है। वहीं पर वार्ड असिस्टेंट के लिए बारहवीं पास यहाँ पर योग्यता जो है रखी गई है और एक वर्षीय अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। प्रोग्राम एसोसिएट के कुल एक पद पर भर्ती की जाएगी। तीस हज़ार रुपये की सैलरी यहाँ पर चयनित अभ्यर्थियों को दी जाएगी। इसके लिए एमबीबीएस या फिर बीडीएस या फिर आयुष में आपको डिग्री जो है यहाँ पर होना ज़रूरी है और PG diploma in hospital management भी आपके पास हो सकता है, तब भी आप यहाँ पर अपना आवेदन जो है कर पाएंगे। सोशल वर्कर के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को पच्चीस हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए एमएसडब्ल्यू या फिर MA in sociology regular mode में आपके पास होना जरूरी है। सेक्रेटरियल असिस्टेंट केस रजिस्ट्री के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को तेरह हज़ार छः सौ पचास की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए स्नातक होना जरूरी है और एक वर्षीय कंप्यूटर का डिप्लोमा आपके पास होना जरूरी है। सेक्रेटरियल असिस्टेंट के एक पद पर भर्ती की जा रही है, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को तेरह हज़ार छः सौ पचास की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए बारहवीं पास होना जरूरी है और एक वर्षीय कंप्यूटर का डिप्लोमा होना जरूरी है। फार्मासिस्ट के एक पद पर भर्ती की जाएगी, सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये की सैलरी चयनित अभ्यर्थी को दी जाएगी। इसके लिए डिग्री डिप्लोमा फार्मेसी में पचास प्रतिशत अंक के साथ में होना जरूरी है। साथ ही साथ फार्मेसी काउंसिल में जीवित पंजीयन भी होना जरूरी है। मेडिकल ऑफिसर आयुष मेल के कुल एक पद पर भर्ती की जाएगी। चयनित अभ्यर्थी को पच्चीस हज़ार की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए बीएचएमएस या फिर बीएमएस या बीयूएमएस की डिग्री होना जरूरी है और आपको रजिस्ट्रेशन भी होना जरूरी है।
इसमें चयनित अभ्यर्थी को पच्चीस हज़ार की सैलरी दी जाएगी। टी बी एच बी के कुल दो पदों पर भर्तियां की जाएंगी। चयनित अभ्यर्थियों को चौदह हज़ार रुपये की सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। इसके लिए स्नातक होना जरूरी है केवल, या फिर बारहवीं पास होना जरूरी है और आपका M P W, L H W या फिर हेल्थ वर्कर का आपके पास सर्टिफिकेट होना जरूरी है। इसके साथ ही साथ यहाँ पर ब्लॉक सुपरवाइजर के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें इक्कीस हज़ार रुपये सैलरी चयनित अभ्यर्थी को दी जाएगी। इसके लिए bachelor of science B S C होना जरूरी है बायोलॉजी विषय के साथ में, और आपका यहाँ पर लाइसेंस जो है होना जरूरी है टू व्हीलर ड्राइविंग का। सेक्रेटरी असिस्टेंट एफ एल ए के कुल एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें तेरह हज़ार छः सौ पचास रुपये की सैलरी चयनित अभ्यर्थियों को दी जाएगी। इसके लिए स्नातक होना जरूरी है कॉमर्स विषय के साथ में, या फिर अनुभव यहाँ पर जो है अन्य मांगा गया है। सेक्रेटरी असिस्टेंट के एन एल ई पी के अंतर्गत में एक पद पर भर्ती की जाएगी। तेरह हज़ार छः सौ पचास रुपये की सैलरी चयनित अभ्यर्थियों को दी जाएगी। इसके लिए बारहवीं पास रखा गया है और एक वर्षीय कंप्यूटर का डिप्लोमा यहाँ पर रखा गया है। लैब टेक्नीशियन के कुल एक पद पर भर्ती की जा रही है। चयनित अभ्यर्थी को चौदह हज़ार रुपये की सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। इसके लिए बी एम एल टी या फिर D M L T course paramedical में होना जरूरी है। साथ ही साथ पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन भी होना जरूरी है। यहाँ पर काउंसलर के कुल एक पद पर भर्ती की जा रही है, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को बारह हज़ार रुपये की सैलरी एकमुश्त यहाँ पर दी जाएगी। इसमें post graduate degree diploma in sociology आपके पास होना जरूरी है। इसके साथ ही साथ यहाँ पर कुछ पद साक्षात्कार के अंतर्गत भी भरे जाएंगे, जिसमें ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट के एक पद पर भर्ती की जाएगी साक्षात्कार के माध्यम से। यहाँ पर बारह हज़ार रुपये की सैलरी चयनित अभ्यर्थियों को दी जाएगी। इसके लिए दो वर्ष का डिप्लोमा कोर्स आपको ऑप्टोमेट्री में होना जरूरी है। ऑप्टोमेट्रिक्स के एक पद पर भर्ती की जा रही है। चयनित अभ्यर्थियों को पंद्रह हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए आपको डिप्लोमा इन ऑप्टोमेट्री होना जरूरी है मान्यता प्राप्त संस्थान से। इस प्रकार से स्वास्थ्य विभाग बिलासपुर के अंतर्गत में विभिन्न पदों पर बम्पर भर्तियों के लिए विज्ञापन यहाँ पर जारी किया गया है। इन समस्त पदों पर भर्तियों के लिए आवेदन पत्र अभ्यर्थी 12 जुलाई 2021 को शाम 5 बजे तक पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी सीपत रोड सरकंडा बिलासपुर के पते पर भेज पाएंगे। इस प्रकार से आपको अपना आवेदन पत्र भेजना है कि आपका आवेदन पत्र 12 जुलाई 2021 शाम 5 बजे तक विभाग को पहुंच जाना चाहिए। यहाँ पर आवेदन करने के लिए आपको कुछ आवेदन शुल्क का भुगतान भी करना होगा, जिसका डिटेल्स आपको इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएगा। साथ ही साथ जारी किए गए इस विज्ञापन में आपको आपको चयन प्रक्रिया के संबंध में विस्तृत जानकारियों के साथ ही साथ में आवेदन करने के संबंध में दिशा निर्देश और आवेदन पत्र का प्रारूप आदि समस्त जानकारियाँ इस विज्ञापन से आपको प्राप्त हो जाएंगी। विज्ञापन डाउनलोड करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाएगा, जहां से आप इस विज्ञापन को जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो जरूर लाइक कर दीजिएगा, अपने जरूरतमंद दोस्तों और साथियों के साथ भी वीडियो शेयर कर दीजिएगा। मिलते रहेंगे ऐसे ही अन्य रोजगार समाचार और ढेर सारी जानकारियों के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।